हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए, आज मैं लेकर आई हूँ चने की दाल और सोया की recipe. इसकी हम सब्जी बनाएंगे। तो देखिए, मैंने एक आलू कट कर लिया है, यहाँ पे सोया ले ली है थोड़ी सी, और चने की दाल मैंने पहले ही एक घंटे पहले ही भिगो कर रख दी थी। तो ये देखिए, दाल हमारी अच्छे से गल गई है और मैं आपको दिखा देती हूँ कि दाल हमारी कैसी गली है। तो अभी देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको दाल को है ना, ये देख लीजिए, ये इतनी गल गई है दाल हमारी, मतलब बिल्कुल अच्छे से गल गई है। यहाँ पे सोया को हमने उबाल लिया है। उबालने के बाद में ठंडा हो गया है सोया। तो ये देखिए, हाथों से दबा दबा कर इसका पानी निकाल रही हूँ। तो सोया का हम सारा ही पानी निकाल लेंगे। और फ्रेंड्स, सोया मैंने उबाल कर रख लिया था पहले ही। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सोया का पानी निकालने के बाद में यहाँ पे कढ़ाई में मैंने तेल रख दिया है। तेल रखने के बाद में जो आलू कट किया था ना एक, वो आलू डालकर हम आलू को फ्राई कर लेंगे। इसकी जगह आप आलू उबाल भी सकते हो, लेकिन मैंने नहीं उबाला क्योंकि फ्राई किया हुआ आलू है ना, सब्जी में बहुत अच्छा लगता है। तो बस इसीलिए मैंने फ्राई किया है आलू को। यहाँ पे हम सोया को भी फ्राई कर लेंगे। तो आलू हमने निकाल लिया है फ्राई करके, उसके बाद फिर सोया डाली है। तो इसका क्या है ना कि सोया के अंदर जो भी पानी होगा ना, वो पानी सब इसके अंदर सूख जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सोया को भी हमने फ्राई कर लिए और अब चलिए इन्हें निकाल लिया है हमने। और निकालने के बाद में यहाँ पे हम फिर से हम कढ़ाई की तरफ चलेंगे। तो बस कढ़ाई में मैंने तेल, थोड़ा सा तेल और बढ़ा लिया है। और तेल रखने के बाद मैंने यहाँ पे जीरा डाल दिया है। जीरा डालने के बाद में जीरा हमारा अच्छे से चटक गया। उसके बाद फिर मैंने प्याज डाल दिया है और बस प्याज को हम थोड़ा हल्का सुनहरा हो जाएगा उसके बाद लहसुन की कलियाँ डाल दी है थोड़ी सी, और लहसुन को हमने कट कर लिया था। और उसके बाद हरी मिर्ची डाल दी है। तो हरी मिर्ची को भी हम थोड़ी सी देर के लिए ऐसे ही सेकेंगे, ऐसे ही पकाएंगे। उसके बाद जब ये गोल्डन फ्राई हो गया ना, तो ये देखिए लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया है, हल्दी पाउडर और नमक डाल दिया है। मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से सब्जी की recipe देती हूँ फ्रेंड्स, ना ज़्यादा मसाला डालती हूँ ना कुछ भी नहीं। ये देखिए टमाटर डाल दिया है पिसा हुआ, इसकी जगह आप दही भी डाल सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मसाला हमारा अच्छे से भून लेंगे अब। और मसाला जब अच्छे से भून ले भून जाएगा ना, तो उसके बाद फिर हम इसके अंदर दाल डालेंगे। तो ये देखिए, मैंने बिल्कुल मीडियम आंच पर मसाले को पकाया है। मसाला हमारा अच्छे से पक गया है। तो अब मैंने दाल डाल दी है और दाल को मैंने गलाने के बाद उबाल लिया था फ्रेंड्स। तो उबालने में मैंने नमक और हल्दी डाला था दाल में, जिससे ये एकदम से आपको पीली लग रही है। तो बस नमक हल्दी डालकर मैंने दाल को उबाल लिया है और उसके बाद फिर मसाले में दाल डालने के बाद सोया डाल दी है। ये वही सोया है जो मैंने फ्राई करके रखी थी। तो बस सोया डाल दिए। सोया को भी हम अच्छे से चलाने के बाद में आलू डाल देंगे। तो ये भी आलू वही वाला है जो हमने फ्राई करके रखा था। तो सोया, आलू, दाल हमने तीन ही चीज़ों को डाल दिया है और तीन ही चीज़ों को डालने के बाद में अब जाएगा यहाँ पे पानी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप बोलोगे ये क्या फिर <laughs> सूखी सब्जी बना ली, उसके बाद फिर से पानी डाल दिया। तो वो पानी मैंने इसलिए डाला है कि जो हमारी सोया है ना, इसके अंदर मसाला अच्छे से मिल जाएगा, तो बस इसीलिए हमने पानी डाला है। चलिए थाली ढक देते हैं और बस सब्जी को हम अच्छे से पकने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, सब्जी का कलर कितना बढ़िया आया है और सब्जी कितनी अच्छी लग रही है। मेरा यकीन मानिए फ्रेंड्स, एक रोटी की जगह आप दो रोटी खाएंगे। और ये देखिए गरम मसाला डाल दिया मैंने थोड़ा सा, और बिल्कुल कम मसाले में मैंने ये सब्जी बनाई है और बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाई है। तो यहाँ पे हरा धनिया भी डाल दिया है मैंने और हो गई है सब्जी हमारी बनके तैयार। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी सब्जी की recipe आपको, ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर थोड़ी सी भी recipe पसंद आई हो तो चैनल को लाइक ज़रूर करना। Okay, bye bye.